नमस्कार, आप देख रहे हैं Newsaapka. माओवादियों द्वारा विधानसभा चुनाव का लगातार जो है बहिष्कार जारी है और वे समय समय पर कई तरह की हत्याएं और आगजनी की वारदातों को भी अंजाम देते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले से इस वक्त एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। यहाँ नक्सलियों ने विधानसभा चुनाव से पहले एक बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। नक्सलियों ने शनिवार को नारायणपुर जिले के वरिष्ठ बीजेपी नेता की हत्या कर दी है। चुनाव प्रचार के दौरान नक्सलियों ने इस घटना को अंजाम दिया है। जानकारी के मुताबिक भाजपा नेता रतन दुबे को नक्सलियों ने मौत के घाट उतार दिया है। यह पूरी घटना नारायणपुर जिले के कौशल नार की बताई जा रही है, जहां नक्सलियों ने भाजपा जिला उपाध्यक्ष रतन दुबे की हत्या कर दी है। हालांकि माओवादियों के द्वारा किस वजह से इस घटना को अंजाम दिया है, इसकी अब तक जो है जानकारी निकल कर नहीं सामने आई है। आखिर क्यों बीजेपी नेता की इस तरह से निर्मम हत्या माओवादियों के द्वारा की गई है। प्रारंभिक जानकारी के अनुसार रतन दुबे ग्राम कोसलनार भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रसार के लिए निकले हुए थे। इसी दौरान उन पर जो है नक्सलियों ने हमला कर दिया। रतन दुबे नारायणपुर जिले के वरिष्ठ बीजेपी नेता थे और जिला पंचायत सदस्य भी थे। चुनाव से ठीक पहले माओवादियों द्वारा उनकी हत्या किए जाने से जो है क्षेत्र में दहशत अब जो है व्याप्त हो गई है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में 7 नवंबर को पहले चरण का मतदान होना है। बस्तर संभाग की सभी 12 सीटों पर इसी दिन वोटिंग भी होनी है। इससे ठीक पहले नक्सलियों ने एक बड़ी वारदात को अंजाम देकर दहशत फैलाने की कोशिश जो है उन्होंने जारी कर दी है। नारायणपुर के छोटे डोंगर में बीते फरवरी माह में भी भाजपा के जिला उपाध्यक्ष सागर साहू की भी नक्सलियों जो है हत्या कर चुके हैं। वहीं बस्तर में बीते एक वर्ष में आधा दर्जन बीजेपी नेताओं की नक्सली हत्या कर चुके हैं। बीजेपी की मांग पर केंद्र सरकार ने बस्तर के 24 भाजपा नेताओं को एक्स प्लस जो है श्रेणी की सुरक्षा भी उपलब्ध कराई है। स्क्रीन पर भी देख सकते हैं किस प्रकार से लगातार छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव में माओवादियों के द्वारा प्रेस नोट जारी कर चाहे बीजेपी हो चाहे वो कांग्रेस हो, दोनों पार्टियों का जो है वो बहिष्कार कर रहे हैं, यानी पूरी तरह से जो चुनाव का बहिष्कार कर रहे हैं। कुछ दिन पूर्व ही चार ग्रामीणों की भी हत्या वे कर चुके हैं, यानी कि एक तरह से देखा जाए तो माओवादियों के हौसले काफ़ी बुलंद है और लगातार इस चुनाव में बड़ी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। मगर जिस तरह से एक पॉलिटिकल पार्टी लीडरों की हत्या कर दहशत फैलाने की कोशिश है, उससे तो ये कहा जा रहा है कि ग्रामीणों के द्वारा जो वोटिंग उन्हें मिलने वाली है हो सकती है, अब वोटिंग में भी ये बाधा डालने के लिए एक बड़ी घटना को अंजाम देने की में फिराक में है लगे हुए हैं। फिलहाल जो है छत्तीसगढ़ में चुनाव प्रसार बड़े मंत्रियों का भी आना जाना है, जिसमें देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आए थे और उससे पहले ही एक बड़ी घटना को अंजाम देकर चार लोगों की भी हत्या हुई थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी बहिष्कार प्रेस नोट जारी करके माओवादियों द्वारा किया गया है। यानी कि देखा जाए तो पूरे चुनाव का बहिष्कार अब भरपूर तरीके से माओवादियों के द्वारा छत्तीसगढ़ के चुनाव में जारी है। अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन देखते रहिए इसी तरह की खबरों के लिए Newsaapka. धन्यवाद।